नमस्कार दोस्तो, मेरा आजिन तिवारी आप सभी लोगों का मेरे सेल जोतिश मंतर में हार दे स्वागत करता हूँ हर इंसान यहीं चाहता है कि उसको अपनी कारे स्थर पर यानि कि उसके वर्ग प्लेस पे किसी प्रकार का तनाव ना हो तो अगर आप जानना चाहते हैं कि वर्ग प्लेस पे यहीं कि कारे स्थर पर तनाव होने कि क्या कारणे इसके क्या संकेत है कि फलाविक्ति को या आपको तनाव हो चुका है आपके कारे स्थर पर अगर हो गया तो आप इस तनाव से कैसे बाहरा सकते यह कैसे इससे मुक्त हो सकते है इस सभी विष़े पे आज हम चर्शा करेंगे अगर आप इस सभी से जानना चाहते हैं तो विडियो को श्रुने देखिए पसंद आए तो इसे लाइक और शेर चुलू करें और चैनल को सब्सक्रेक पर लढब होगे हैं तो सबसे पर हम बाद करते हैं दनाओं के रिजन की याने की वर्क प्लेस पर फ牧ी केड़ा करते हैं ध्यान रैं, आज हम सिर्फ खुल के तनाओं की बाद कर रहा है वैसे जीवने बहुत सारे चीज़े होती है जिससे इंसान पर स्ट्रेस हो जाता है लेकिन फिलाल आज हम जो बात कर रहे हैं सिर्फ बर्क पेस पे तनाप की बात कर हैं कि जब भी आपके बरकल पेस पे आपका ग्राफ ऊचे जाने लगता है, आपका ग्राफ हाई होने लगता है, तो आपसे जलने वाले डोग सबसे पहले तो आपके खिलाफ शड़ेंतर करेंगे, फिर इसके बाद आपके जितने भी आइडियाज हैं या जितने भी आपके सजेस उनका बिरोध करना शुरू करेंगे, उससे भी अगर उनका काम नहीं चलता है, तो फिर वो आपको जूटा सामीद करने की कोशिश करेंगे, अगर इससे भी उनका काम नहीं चलेगा, तो वो लास्ट में आपके चरित प्रहमला करेंगे, आपके करेक्ट्र पर उंगली क्या है कि अपना काम इमांधरी से करते रेना है बस दूसरा जो सबसे बड़ा रीजन है वो है प्रतिस पर्दा या के सकते हैं लोग क्या करते अपने आपको अच्छा सामित करने के लिए या अपने आपको सुबर पावर बनाने के लिए बहुत से गलत काम भी कर लेते हैं और उनकी इस गलत काम के चक्कर में बहुत सारे लोग बिचारे परशान हो जाते हैं या उनको इस्ट्रेस हो जाता है यह है दूस बेसे और भी रिजन है, जैसे कि कम सेलरी होना, बर्क लोट का जादे होना, टाइमिंग का जादे होना, लेकिन ये तीन जो रिजन है उतने खास नहीं जितने की पहले तीन रिजन. तो चलो हमने ये तो जान लिया कि बर्क प्लेस पे टेंशन का या तनाओ का या किसकते स्टेस का क्या कारण है, क्या रिजन है, अब हम यह जानते हैं कि इससे क्या नुकसान हो सकते हैं, और इसा नहीं कि नुकसान सिर्फ इंपलाई को होता है, या कर्मचारी को होता है, जो सं काम नहीं कर पाएगा जितना कि वो अच्छे रेकर कर सकता था या बिना stress लिए कर सकता था उतना अच्छा काम वो नहीं कर पाएगा तो इस बज़े से दोनों को ही नुकसान होगा employee को भी होगा और employee को भी होगा दूसरा सबसे बड़ा नुकसान होगा professional life और personal life में imbalance हो जाएगा मतलब कर जो व्यक्तिक जीवन है वो उसके professional life से मेच नहीं कर पाएगा उसमें imbalance हो जाएगा और इस बज़े से भी उसको दिक कर जाएगा इन दोनों वज़े से वो depression में भी जा सकता है और इस depression को दूर करने के लिए वो alcohol का भी use कर सकता है यह alcohol का भी use करते हैं से लोग और अंत में क्या होता है वो आत्महंतिया तक कर सकता है तो यह बहुत बड़े नुकसान हो सकते हैं अगर कोई व्यक्तिक कारे इस थर पर अगर tension में हैं अगर तनाव में हैं या stress में हैं तो चलो यह तो हो गई नुकसान की बात अब हम बात करते हैं कि आप खुद tension में हैं या stress में या कोई व्यक्ति इस्ट्रेस में तो इसको कैसे पिचान सकते हैं, तो मैं आपको कुछ संकेत बता रहा हूं, कुछ हिंट्स बता रहा हूं, या कैसे कुछ सिम्टम्स आपको मैं बता रहा हूं, जिसके तुरू आप बहुत असनी से अडिटिफाइं कर सकते हैं, कि फला व्यक या कह सकते हैं कि मन ना लगना या उदास रहना ये उसके बहुत बड़े संख्यतiban ध्यान केद्रीव करने में प्राब्लम होना यraft कि कह सकते हैं लेक अफ कंसेंट्रेशन उसका पावर गशा जाना मसल स्पेन यानि उसकी मान स्पेश्यों में तनाव रहना, खिचाव रहना, डर्द होना पेट संबंदी किसी भी प्रकार की प्राबलम का हो जाना और धीरे-धीरे स्योसल लाइफ से दूर हटते जाना यानि कि जो उसका समझिक जीवन है, उससे धीरे-धीरे दूर हटना और अन्त में एलकोहल और ट्रक्स का एडिक्ट होना ये सबी संके थे जिसके थूँ आप बहुत आसानी से पेचान सकते हो कि पर्टिकलर व्यक्ति इस समय स्ट्रेस से गुजन रहा है चलि हमने जान लिया कि वर्ट्प्लेस पे इस्ट्रेस होने के क्या रिजन है उससे कौन से नुकसान हो सकते हैं और ऐसे लोगों को कैसे पेचान सकते हैं हम बात करते हैं कि इससे कैसे निकला जा सकता है सब्सक्रिए ये सारी प्राब्लम आपके अंदर आ गई है लेकिन मान लीजिए इस प्रकार की प्राब्लम आपके अंदर आ गई है तो उस चीज से या उस दोर से या उस स्ट्रेस से केसे बाहर निका सकते हो अब इसमें हम चर्चा करते हैं कुल मिलाके उपाय जानते हैं कि कोंसे उपाय ऐसे करें जिसके तुरू हम इससे बाहर निका सकते हैं तो उपाय नमबर वन सबसे जरूरी महत पुन पाय कि आप कारिस्तल पर होने वाली जो राजनिती है उसमें अपने आपको इद्वाल ना करें क्योंकि यह श्यूरति है कि अगर आप उस राजनितीं में इनवाद नहीं होंगे 또 हो सकता आपको जादे काम करना पड़े आपको जादे काम मिले और आपको उसमें जादे मेहनेत पर्ड़ेगी लेकिन आपको अगर आप उसमें नहीं म tv लोजो दोग दूसरा अपने आपको आगे बड़ाने की या अपने आपको सुपर पाउर या षोती पार्टिसों ना करें रेस का मतल। कोई reference की ड़ल नहीं करें जो आगे बनने की चाह कर करें लोगे इसकी बात परब बस अपना काम इमांदारी से करते रहें अगर आप अपने काम इमानदारी से करते रहोंगे तो 100% इसका आपको आज निदुपकर इसका फन मिल नहीं है अपने सच्चे मित्रों के साथ बेटकर समस्या का सलूशन निकालें मैं यहाँ बात कर रहा हूँ सच्चे मित्र की बात कर रहा हूँ जो गलत होने पर आपको भी डाट सके आपको भी सला दे सके तो ऐसे मित्रों के सांँ बेटकर आप किसी प्रकार की समस्य का सलोशन ये समगा निका सकते हैं ना तो आप किसी से जल रखे और नहीं अपने आपको हीन भावना का शिकार होने दें हीन भावनों का मत्ता होता है कि अपने आपको ही लो समझना या अपने आपको ही सबसे कम आकना ऐसा नहीं है आपके अंदर ही वह सारी quality हो सकती है वो जब समय आएगा तब आप अपने वह quality दिखा सकते हो तो इसलिए कभी भी अपने आपको हीन ना समझे और नहीं किसी से जल क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अपने बॉस को या अपनी अथार्टी को दिखाने के लिए ही वर करते हैं और जब वो नहीं होते मतलब उनकी absence में वही लोग जो बॉस के सामने या अपनी अथर्टी के सामने बहुत बढ़ चड़ के काम कर रहते हैं वो ही सबसे ज़्यादे मक्कारी करते हैं और सबसे लास्ट लेकिन बहुत ही महत्पूर्ट गांट बानने वाली बात कि आप ये चिंता छोड़ दीजे कि आपकी नोकरी चली जाएगी या आपक क्योंकि दुनिया का कोई भी बॉस आथर्टी या कोई भी राजनिती करने वाले अपको आपकी नोकरीüstा ही सकते हैं जब आपकी किस्मत में वहाँ पर नोकरी करना लिखाए या जब तक उपरवाला नहीं चायेगा तब तक दुनिया का कोई भी इन्सान आपको उस जौब स नहीं निकाल सकता है, और जिस दिन उसको निकालना होगा, जिस दिन उपर वाले की इक्छा होगी, उस दिन वो निकाल ही देगा, चाहे कितने भी फेवर वाले लोग आपके वाँ क्यों ना बेठर है, तो इसलिए इस सोच को आप अपनी मंद से निकाल दीजिए, कि मेरी अशे किसां तब तक आपने ये फुष और मुझे दी जागिया, चाहे हैं